नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप लोग, उमीद करते हैं कि आप लोग स्वस्त होंगे, अच्छे होंगे आप लोगों को मैं क्लास बहुत दिनों से नहीं दे पाया था आज हम आपके सामने उपस्तित हुए हैं तो इसका कुछ रीजन दा जब हम आप क्लास नहीं दे पाये, लेकिन बच्चों जो आप देख रहे होंगे पीछे कुछ डिस्प्ले पे चलना है, ये हमने आप लोगों के लिए डिश्टल बोड लिया है ताकि आप लोगों क्लास अब और अच्छी दे पाये, अलाकि समय तो लोगी गया, कापत होती है कि देर आए दुरस्ता है अलाकि आप लोग देख पा रहे होंगे, ये क्लासिस को और हम अच्छा आगरी की करण से जोडने के लिए आप लोगों के लिए बोड लाए है तो आप लोगों सुम्मीद करते हैं कि अब क्लासिस में और मजा आएगा क्योंकि आप लोग पहले हम क्या होता है कि कोई चीज समझाते हैं और मैटमेटिक क्या होता है, प्रटिकल नहीं होता है तो इसमें अब हम प्रटिकल करके भी दिखाएंगे हाई स्कूल में इंपोर्टिक होता है, आपने सोना होगा पहला चेप्टर है हाई स्कूल में बास्तिपिक संख्या है उसमें एक चेप्टर है बास्तिपिक संख्या और उसमें एक टॉपिक है वो कहलाता है अंडरूट 3 एक परमे संख्या है सिद कीजी अंडरूट 2 एक परमे संख्या है कैसे आती हैं यह कैसे सिद्ध होता है तो इस्टुडेंट अब हम लोग चलते हैं सिद्ध करेंगे कि अंडरूट 3 एक पर्मे संग्या है कैसे प्रूब होता है चलिए तो बच्छों क्यूशन लिखा आया सिद्ध कीजिए कि अंडरूट 3 एक पर्मे संग्या है इंग्लिस में कहेंगे प्रूब दैट अंडरूट थिरी इस अ इर्रेशनल नमबर तो कैसे बच्चों प्रूब करते हैं ये बहुत ही ध्यान देने योग बात है क्रपया आप कुछ चीजों को बहुत ही बिसे इस करशे आप लोग कंसेट्रेट अपने माइन को करेंगे बहुत सिंपल से बेमे आपको बताएंगे सबसे पहले होता क्या है जब क्यूशन ये कहता आप परमे सिद्ध करना है अचा बात करते हैं परमे और परमे की तो ये आप लोग को हाई स्टू लेबिल में पताई होगा परमे संग्या क्या होती है अईसी संग्या है जिनको P upon Q के रूप में लिख सकते हैं वो परमे कैलाती है अपरमे क्या होती है अईसी संग्या जो P upon Q के फॉर्म में नहीं लिखी जा सकें, बतलब जो बटे की रूप में लिखी जा सकें, वो परमे होती हैं, और जो बटे की रूप में नहीं लिखी जा सकें, वो अपरमे होती हैं, तो अपरमे संख्या है, इसके लिए क्या करेंगे, हम लोग इसमें उल्टा माल लेते हैं, कि माल लेते हैं, कि अंडरूर्ट तीन एक पर्मे संख्या है उचो क्या मानेंगे अंडरूर्ट तीन एक पर्मे संख्या है तो हम लोग मानेंगे माना यह लिखेंगे अंडरूर्ट तीन एक पर्मे संख्या है उचो क्या मानेंगे माना अंडरूर्ट तीन एक पर्मे संख्या है इसके बाद जब बेटा कोई भी संख्या पर्मे हो जाती है तो आप लोग हमें थोड़ी दिर पहले क्या बता हisha था कि वो संख्या है जो बटे मेंलखी जासके वो पर्मे कहे जाती है तो जब बेटा ही अपने पर्मे मह लिया है तो इसको हम अंडरूर 3 को बेटा हम लिख सकते हैं A upon B या P upon Q या A upon B या M upon आज आप जो चाहो A upon B तो under root 3 बराबर A बटे B यानि कि आप M upon N या P upon Q कैसे भी फॉर्म में लिख सकते हैं A B या P Q जैसा चाहों एक चीज़ और important हम आपको बताना चाहेंगे जहां ये लिखना पढ़ेगा आपको A वा B A वा B सह अभाज संध्या हैं A वा B सह अभाज संध्या हैं अब सह बाज क्या होती हैं तथा Q is not equal to zero क्यो बटा? 0 नहीं होगा कि A वा B सह बाज संध्या है इसका मतलब क्या होता है? पहले उस पर चर्टा करते हैं देखी, A वा B सहवा संग्या होते हैं क्या है, हम आपको यहाँ बदाते हैं A वा B सहवा संग्या है जैसे हमने लिखा उपर 2 और नीचे 3 तो सहवा जी का मतलब क्या होता है आईसी संग्या हैं जिनका एक के अत्रेक्ट कोई उबाइनिष्ट गुणन घंडा हो मतलब कोई भी कॉमन फेक्टर केवल 1 होना चाहिए 1 के अधर में कोई भी फेक्टर कॉमन नहीं होना चाहिए क्या मतलब हुआ इसका जैसे अगर इसमें अगर हम एक का मल्टिप्लाई करा दें और यहां एक का मल्टिप्लाई करा दें तो बटा जो संख्या रहेगी 2 बटे 3 ही तो रहेगी तो अगर पूछा जाए कि 2 बटे 3 जो 2 और 3 है ये कहिजे संख्या है आप कहेंगे सब साहिबाज है क्यों क्योंकि इनका एक के अत्रिक्ट कोई भी अब जैसे एक्जामबल ले लेते हैं मैंने कहां 4 बटे 6 अब ये बेटा आपकी साहिबाज नहीं है ना 4 ना 6 4 और 6 आपसम साहिबाज नहीं है क्यों नहीं है क्योंकि जब 4 के आप फेक्टर करेंगे तो फेक्टर के आउंगे 2 गोणे 2 और एक हम अपने आपसे डाल दे रहे हैं बटे 6 के क्या हो जाएंगे 3 गोणे 2 गोणे 1 हो जाएंगे तो एक तो इनका फेक्टर ही आप देख पा रहे होंगे और इनका कामन फेक्टर क्या है 2 है और अभी हमने क्या कहा था कि ऐसे संग्या है जिनका एक के एत्रिक्त कोई भी उबाइनिस्ट गुलन खंडा हो और बैटा आप देख पा रहे होंगे एक के एत्रिक्त उबाइनिस्ट गुलन खंड क्या यहाँ दो यहाँ भी है, दो यहाँ भी है इसका मतलब यह संग्या साइबाज संग्या नहीं है, जैसे हमने एक और एक जाम पर समझेए यहां हमने ले लिया 3 और नीचे ले लिया हमने 15 अगर आप इसके factor करेंगे बटा 3 into 1 हो जाएगा और नीचे factor करेंगे 3 into 5 into 1 हो जाएगा 1 तो सबका factor होता ही होता है यहां आप देख पा रहेंगे 3 इसका भी factor है इसका मतलब यह सहेवाज संख्या नहीं है और अब सहेवाज होंगी क्या दो बटे तीन यह हमने जैसे लिखा इसके बाद तीन बटे चार यह हो जाएगी इसके बाद नो बटे पांच यह हो जाएगी अब आप यह मत कह देना सर सहेवाज का मतलब अभाज संख्या है अभाज तीन बटे आठ, आईजी संख्या हैं जिनको आपस में काट आना जा सके, आईजी संख्या हैं जिनको आपस में काट आना जा सके, जिसे तीन और आठ है, इसको आप क्या किसी एक संख्या से काट सकते हैं, ना दो से काट पाएंगे, केवल उपर अपना तीन से लकटेगा, नी चार बटे साथ है वो एक अबाज संक्या है तो बेटा हम आते हैं अपने क्यूशन पे जो हमने माना है कि जहां A वा B सहवाज संक्या है तथा यहां पर A लिखेंगे क्योंकि नीचे हमने जो B लिखा है जहां B इस लाटिक पल्टू जीरो मतलब जो हर होगा वो जीरो नहीं हो लिखा है वो अगर परिवासित है तो इसका अंशर आपरिवासित क्यालाता है इसको अगर जीरो है नीचे एक लिखा है, तो इसका अंसर आप जानते होगे, जीरो होता है, इस बात को आप लोग बिसे स्थ ध्यान रखें, इस बात की भी चर्जा हमने यहाँ पे कर लिये, क्योंगी बहुत से बच्चे इहां confused रहते हैं, तो A हुआ भी सहवाज संख्या है, हाँ, तो बच्छो अब हम क्या करेंगे, इसका cross multiply कराएंगे, तो यह हो जाएगा 3B square is equal to A square, यहां से हम B square की value निकालेंगे, क्या आएगी, A square upon 3, इसको हम थोड़ी देल के लिए, समीकर नमबर क्या डाल देंगे, एक डाल देंगे, यह पूरा theorem है, इसको prove करने का यह पूरा theorem है, ऐसे ही आप पेपर करना पड़ता है, तो अब क्या करेंगे, तो B square बनाबर आया है, A square बटे 3, इसे हम डाल देंगे समीकर नमबर ही, बेटे, अब एक मुझे बात आप लोग बताएंगे, यह बटे 3 का क्या मतलब है, कि यह 3 जो है, 3 से यह संख्या बिवाजित हो रही है, यह बटे का म A square को बिवाजित करेगा, और मुझे एक बात आप बताइए, अगर A square को करेगा, तो क्या 3 A को करेगा, बिलकुल करेगा, यदि 3 A square करेगा, तो 3 A को भी बिवाजित करेगा, यह बात आप लोग ध्यान से समझेंगे, हमने यह लिख दिया है, अभी बहुत से बच्चे नहीं समझे उल्गे तो बच्छो, इस बाट को हम लोग समझते हैं कि यह सका कहने का मतलब क्या है? माल लो कि A square की जगे हमने माल लिया 9. 9 तीन को वाजिद कर रहा है, सर बिल्कुल कर रहा है. तो 9, जब 9 को वाजिद कर रहा है, तो हम कह दें, 3 क्या 3 को भी करेगा सर बिल्कुल करेगा मतलब 3 a square को वाजित कर रहा है अब आप देखें यहां हमने a square की जगे 9 माल लिया और बटे में 3 जो लिखा भाई लिखा तो a square को हमने 9 माल लिया थोड़ी देर के लिए a square को हमने क्या माल लिया बटा 9 तो a की मेलू क्या आईगी जब इसकर अटावी अंडूड आएगा अंडूड 9 का मतलब 3 तो देखो 9 3 जो है 9 को भाजित करना है बिल्कुल करना है करना है देखो यहां द्यान से क्या 3 क्या 3 a को करना और a मतलब 3 क्या 3 3 को भाजित करेगा तो 3 a को भी भाजित करेगा जैसे अगर एक और एक और एक जांप ले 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 लेते हैं जैसे 16 को अगर हम 4 से काटें तो 4 जो को 16 चार बार गया अब अगर हम 16 का परभूल कितना हुआ 16 को भाटा 4 हुआ अगर 4 को 4 से काटें तो क्या नहीं कटेगा वही चीर यहां लिखी है देख पारे हम गे थिरी यह इसको भाजित करेगा तो 3 a को भी भाजित करेगा इतना काम करने एक बाद बैटा हम क्या करेंगे माना ए मरावर अब हम लोग लिखेंगे थिरी यम सर थिरी यम ही क्यों लिखा इसका रीजन है क्या बिल्कुल है देखिए नीचे केतना लिखा है 3 तो हमने यहां क्या लिखा 3 a m a m हम अपने आप से लाए जहां a m एक कूडांग है a m एक कूडांग है इसका कोई खास रोल नहीं है बस हमने आप समझा दिया जहां कहें सर ली यह m कहां से आ गया a m अपने आप से लाए a m पर में धुडांग जोड़ा है a m बराबर 3 m ही रखेंगे जैसे हम लोगर आपके नीचे बटे में 4 होता तो लिखते a बराबर 4 m रखने पर नीचे बटे में 5 होता लिखते हैं A बराबर PANCH हम लिखने पर नीचे सात हम होता तो लिखते हैं A बराबर सात हम लखने पर तो इतना काम अमे लिखेंगे तो देखों बैटा SAM shop करण X से आजाएए देखेंगे SAM shop करण X से लिखेंगे Sиком करण X में आईए यह कट जाएगा, कितनी बार कटा, तीन बार, तो यहां से B2 बराबर क्या आया है, 3M2, इतनी बात क्लिर है, थोड़ा इसको उपर बढ़ाते हैं, ताकि आप लोगों को सही से दिखे, इसके बाद हम क्या करते हैं, यहां से अगर हम बहिलू निकालते हैं, 2M2 की, तो M2 बराबर आएगा, B2 बटेती, इसनी हम लोग डाल देते हैं, समी का नमबर 2, अब आप इसको ध्यान से समझीए जरा, यहां B2 बराबर आया, A2 बटे 3, यहां M2 बराबर आया, B2 बटे 3, यहां आमने लेंग्वेज क्या लिखी थी, कि 3A2 को बाजित करेगा, तो तो 3B को भी भी भाजित करेगा, अब देखें बटाओ, हमने यहां पे लिखा है, कि यदि 3B स्कूर भाजित करेगा, तो 3B होए है, बिलकुल सेम कॉंसेट जो हमने यहां लगाया, वही सेम कॉंसेट यहां पे लगेगा, अगर आप B की जगए कोई ले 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 जिए, पचीस ले ले लिए, और इसे हम 5 से काट रहे हैं, पचम, 25 पांच बार कटा, अगर 25 का बरुमूल करो के 5 आएगा, 5 क्या 5 से नहीं कटेगा, तो वही चीर यहां पे लिखी है, अब आज पाहवाजी का मतलब बताया था, कि जिनका एक के अतरिक, ध्यान दे, जिनका एक के अतरिक कोई उभाइनिस, तयानी कोई भी common factor, नहीं होना चाहिए, कोई उभाइनिस गुळन घंड नहीं होना चाहिए, और यहां पे आप क्या देख रहे हैं कि उभाइनिस गुळन का कि एक शुड़न खंड नहीं हैं लेकिन सर आपने लिखाए कोई संझ्थी से नहीं कटेगी, लेकिन सर यहां क्या हो रहा है, यहां तो 3 से कट रही है, यहां तो 3 कट रही है, आपने क्या लेगा जा, A और B, एक से कटाएंगी सर के जिसर नहीं कटाएंगी और यहां क्या हो रहा यहां तो मामना उल्टा हो गया यहां मामना उल्टा हो गया यह तीन से गट रही यह तीन से गट रही इसका कहने का ताथ पर कि एक एत्रिक्ट उभाईनिस गुरंट घंड इसका तीन भी है और यह सर तीन उसका बिरोध कर रहा है सर बिल्कुल बिरोध करेगा क्योंकि आप बान के कुछ और चलेते आया कुछ और क्योंकि जो चीज है अंडरूर तीन एक अपर में है और आपने माना पर में तो सर कैसे आ जाएगा ऐसा संबब ही नहीं है यहां से आपको एक जीवन में और एक और सीख मिल रही है कि जो चीज बेटा सत्त है वो हमें साथ सत्त ही रहेगी कभी असत्त सावित नहीं हो सकते language क्या होती है वो language हम आपको यहां पर exam में भी लिखने के लिए ही बोलेंगे आप एक्जाम एबाद इतना लिख देंगे कि समीकर्ड एक वा दो से इसपस्ट है कि A वा B का उबाइनिस्ट गुडनखंड एक के अतरिक तीन भी है जो की हमारी कलपना का मतलब होता है विरोध कलपना का मतलब होता है जब लोग मान के चले थे जो हमने माना था जो की हमारी कलपना का क्या करता है विरोध करता है विरोध का मतलब यह हमारी कलपना को भूता साविस कर रहा है विरोध करता है विरोध करता है तो बच्छे यहां एक एतरिक तीन भी बैक्टर है अताइसस पस्ट है कि अंडरूरतीने अप परमेशन क्या है यही आप एक्जाम में करके आएंगे, आपको पूरे-पूरे दो नंबर मिलेंगे, क्योंकि यह पहले चार नंबर का था बिलुकुल, अब आपको दो ही नंबर का मिलेगा, हाला कि यह सवाल बहुत ही पैटर में आ गए हैं, कुछ यह सवाल आता है कि दो प्लस अंडरूर ती इन एक प्रमेशन क्या है, चार माइनस अंडरूर तीन एक प्रमेशन क्या है, तमाम सवाल हैं और वो इसी कांसर्ट पर होते हैं, यह हाई स्कूल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट के प्रहिए, दो नंबर का सवाल हर साल पूछे जाता है, इसका आप इसका साइड हो जाते स्कुल स्कुल